रीवा से भोपाल चलने वाली रीवांचल एक्सप्रेस ट्रेन में 9 फरवरी की रात गोली चलने के बाद सनसनी फैल गई। गोली कब चली, किसने चलाई, इसका अभी तक पता नहीं चल सका है। आरपीएफ की सूचना पर जीआरपी थाना रीवा में अज्ञात व्यक्ति के विरुद्ध एफआईआर दर्ज कर ली गई है और घटना की जाँच शुरू कर दी गई है। रीवा जीआरपी थाना प्रभारी आरबी ठक्कर ने जानकारी देते हुए बताया कि 9 फरवरी की रात कमलापति रेलवे स्टेशन भोपाल से चलकर रीवांचल एक्सप्रेस ट्रेन सुबह रीवा पहुँची थी, जिसमें देर रात गोली चलने की घटना घटित हुई। सूचना मिलने के बाद जब तफ्तीश शुरू की गई तो ट्रेन की बोगी एसी फर्स्ट बर्थ 19 में गोली चलने के सबूत मिले। रेलवे पुलिस को सीट में एक छेद मिला जो गोली लगने का था। ट्रेन के उस डब्बे की बारीकी से जाँच की गई, साथ ही फॉरेंसिक की टीम ने भी साक्ष्य जुटाए हैं। पुलिस द्वारा अब रेलवे से यात्रियों की जानकारी सहित अन्य दस्तावेज मांगा गया है, जिसके बाद ही उक्त सीट पर सफर करने वाले यात्री सहित गोली चलने के कारणों का पता चल सकेगा।
ये घटना तो खैर हमारे लिए आरपीएफ से प्राप्त हुई है कि आरपीएफ के सब इंस्पेक्टर ओझा जी ने हमको और उनके रेलवे के अधिकारी द्वारा हमको वो दिया गया है लिखित में कि इस ट्रेन में गोली चली है। फिर हम लोग गए तो वहाँ पर देखा कि उसमें छिद्र था। ठीक है, हम भी लोग गए थे तो हमने भी उसकी फ़ोटो लेकर आप वापस आ गए। उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि एफआईआर दर्ज करिए, हमारी तरफ से हम फरियादी कर रहे हैं। तो उनको उनके आवेदन के द्वारा हमने एफआईआर दर्ज कर दी है। फरियादी उनको बनाया है, लेकिन वो उनको भी ये जानकारी नहीं है कि गोली किसने चलाई है। इसकी जांच चल रही है। अपराध पंजीबद्ध जीआरपी थाना रीवा में ए, कर लिया गया है और इसकी बेचना जारी है। सभी लोगों से पूछताछ की जा रही है। रेलवे का चार्ट ले लिया जा रहा है। जो भी कार्रवाई होगी वक्त पर जो भी आरोपी होगा उसको आगे हम गिरफ्तार करेंगे।
कब की घटना है किस ट्रेन में?
ये ट्रेन अपने यहाँ पर 10 तारीख को सवेरे आई है और कल आरपीएफ द्वारा अपन को मेमो दिया गया है। बारह एक सौ पचासी एक्सप्रेस अमरा वो क्या नाम है रीवांचल एक्सप्रेस जो अपने यहाँ सवेरे आठ बजे आई है, वहाँ से चलती है दस बज के पाँच मिनट पर।
रानी कमलापति।
और जिस जी अब ये गाड़ी चलती है रानी कमलापति से रीवा के लिए और इसका कोच नंबर है ए वन बर्थ नंबर उन्नीस पर।
कहाँ से कहाँ आ रही थी ट्रेन? जिस दिन से कहाँ?
ये अब ये तो भोपाल से चलती है, कमलापति से अपने यहाँ रीवा के लिए आती है। कोच है बर्थ नंबर उन्नीस। कोई अभी हादसा है ना, कोई घटना नहीं हुई है, खाली सीट पर ही गोली चली है बस। जांच वगैरह फॉरेंसिक जांच वगैरह सब की जा रही है।